हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं LAASH BACHAO का दूसरा और अंतिम भाग। और वो रास्ता यह है कि तुम्हें ममीफाइड कर दिया जाए। मैं एक ऐसे आदमी को जानता हूँ जो ये काम कर सकता है। मैं उससे अपॉइंटमेंट लेता हूँ। कुछ देर बाद, तुम्हारा काम हो गया एंथनी, हम अभी वहाँ चलेंगे। तुम मुझे अपना भगवान मानते हो इतिहास, लेकिन मैं कहता हूँ कि जो वक्त पर काम आ जाए भगवान वही है। इतिहास एंथनी को अपनी जीप में लेकर एक निर्जन जैसे स्थान पर पहुंचा। क्या वो यहाँ रहता है? हाँ, मगर वहां मैं तुम्हें एक मुर्दे की हैसियत से ही लेकर जाऊंगा। एंथनी के लिए ऐसा करना बहुत आसान था। एंथनी की लाश को लेकर इतिहास अंदर पहुंचा। मुझे इसी लाश की ममी बनवानी है डॉक्टर सेना। मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था। डॉक्टर सेना अपने पूरे साजो सामान व ज़रूरी रसायनों के साथ बिल्कुल तैयार था। पुलिस विभाग को इस लाश की ममी बनवाने की क्या ज़रूरत पड़ गई, क्योंकि ये एक लावारिस लाश के रूप में मिला है। इसकी शिनाख्त के लिए कुछ दिनों तक इसे सड़ने से बचाकर रखना ज़रूरी है। डॉक्टर सेना से झूठ बोलने पर विवश था इतिहास। फिर उसके बाद वहां चुप्पी छा गई। मगर कुछ लोगों को बोलने या उगलने के लिए विवश करने के लिए अंडरवर्ल्ड की खाक छान रही थी काली विधवा। अपनी हर सांस वन एवं पशु पक्षी संरक्षण के लिए खर्च करने वाली महिला आदरणीय है। देश में पशु पक्षियों पर मुर्दा द्वारा किए जा रहे अत्याचारों के खिलाफ आज जो आवाज सबसे ज्यादा बुलंद है वो है मैना शर्मा की, जिसे आज गायब हुए तीन माह से अधिक हो चुके। गायब होने से पूर्व मैना ने रूपनगर के जंगल माफिया के खिलाफ जंग छेड़ी हुई थी। उसे गायब करने में उन दरिंदों का ही हाथ हो सकता है जिन्हें वन संपदा पशुओं की खालों, सींगों और पक्षियों को बेचकर करोड़ों की कमाने में दिलचस्पी है। मेरा रूपनगर आने का उद्देश्य भी यही है। ऐसे धोखेबाज मर्द कानून से तो छिप रह, छिपे रह सकते हैं, मगर काली विधवा की निगाहों से नहीं। उफ, ये कौन है? मेरे ये बता देने से तुम्हारे गले से निकलने वाली चीखों व कराहों का शोर कम नहीं हो जाएगा। उफ, मुझे मैना शर्मा की तलाश है, जिसका पता मुझे ना मिला तो पूरे जंगल माफिया पर कैक्टस बनकर छा जाऊंगी। ठहरो, बताता हूं। बिजलियों के सामने तो अच्छे अच्छों की शांति भंग हो भंग हो जाती है, मगर शहर के मुर्दों से मुर्दों में शांति अभी तक कायम नहीं रहनी थी। जब तक वहां मंडरा रही थी लाशखोर। शव वाहन के ड्राइवर ने वही किया जो ऐसे में किसी के भी साथ हो सकता है, यानी एक्सीडेंट। शव वाहन में शव के साथ मौजूद परिजनों के मस्तिष्क बुरी तरह से चकरा उठे थे। उफ, आह! लेकिन दुरुस्त होते ही उनके होश फिर खराब हो गए। डेड बॉडी कहाँ गई? अभी तो कहीं नहीं गई, पर अब जाने वाली है लाशखोर के पेट में। हा, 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 हा। उसी पल तीव्र गति के साथ लहराया वो फंदा जिसका निशाना थी लाशखोर। अचानक पड़े उस व्यवधान ने कुपित कर दिया था लाशखोर को। फंदा खींचने से नीचे आ गई लाशखोर, मगर उसके तीक्ष्ण नाखून उस फंदे में उस फंदे में उसे फंदे में बांधे ना रख सके। कट कट।
फंदे काटने ही तो अपनी उन सोचों के चारों ओर कस गए। फंदों को काटो जिन्होंने तुम्हें लाशखोर बना दिया है। मगर शैतान की खाला ने बड़े ही भयानक भाव से काली विधवा को पूरा एक बार घूरा। एक बार तो उसकी सुर्ख आँखों में झांकती काली विधवा भी थरथरा गई। पशुता सी भर गई है इसकी आँखों में। तू भी आ गई मुझे रोकने, मुझे कोई ना रोक पाएगा। मुझे मुर्दे चाहिए, मुर्दों के बीच रहना मुझ पसंद है मुझे। ये अपना मानसिक संतुलन खो खो चुकी है। इस समय ये सिर्फ़ लाश खोर है और मेरी कोई भी बात इसके जहन में नहीं घुसेगी। तनाक! उधर प्रिंस की कर्कश आवाज़ें सुनकर उठ बैठा वो एंथनी, जो अब मम्मी की रूप में इतिहास के घर पहुंचकर कुछ घंटों का विश्राम कर रहा था, ताकि उसके जिस्म पर लगाए गए रसायन सूख सके। प्रिंस, तू? ओह, नहीं। प्रिंस के अत्यधिक उत्तेजित हुए सर को सुनकर जैसे समझ गया एंथनी की कहीं पर कुछ गड़बड़ है। इतिहास ड्यूटी पर जा चुका है और अब मैं भी नहीं रोक सकता। मुझे जाना ही होगा। वहाँ। चल प्रिंस, ले चल मुझे वहाँ। और इधर काली विधवा भी समझ चुकी थी कि लाशखोर को रोकना मुश्किल तो होगा, किंतु असंभव नहीं। उसी असंभव को संभव करने की कोशिश वह इस समय भी कर रही थी। एक सख्त वार इसे बेहोश करने के लिए इस पर करना ही होगा। शायद ये वार काफ़ी होगा। उस वार से लाशखोर की कनपटी से खून छलक आया, मगर काली विधवा को अपना उद्देश्य पूरा होता नज़र न आया। मुर्दे खा खाकर इसकी शक्ति भी शैतान की तरह हटी हो गई है, जिसे तोड़ने के लिए मुझे अपने प्रहारों की शक्ति को और भी बढ़ाना होगा। इस पर प्रहार की इच्छा न होते हुए भी मैं प्रहार करने पर विवश हूँ। तड़ाक! लाशखोर की अमानवीय शक्ति के उस प्रदर्शन ने क्षण भर को काली विधवा को भी स्तब्ध कर दिया। क्षण भर की वो स्तब्धता स्तब्धता ही उसे भारी पड़ गई। ओफ! अपने सूखे होठों पर जिह्वा फेरती लाशखोर के चेहरे पर खूनी चमक आ गई। हा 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 बहुत लाशें फाड़ कर खाई हैं मैंने इन नाखूनों से। जहर भर गया है अब इनमें। मेरे इन नाखूनों का जहर तेरे जिस्म को उतनी देर के लिए ज़िंदा मुर्दे में बदल देगा जितनी देर में मैं तेरे सामने उस मुर्दे को खाऊँगी। मुर्दे? तो तुझे अब ये मुर्दा एंथनी नहीं खाने देगा लाशखोर। ओह, एंथनी, मुर्दा एक नए रूप में? क्या मैं मुर्दों और मुर्दा खोरों से लड़ रही हूँ आज? ओह, आह, गेट के नीचे दब जाने से घायल हो गई हूँ मैं। हिलने में भी असमर्थ, मगर मुझे अपनी शक्ति को एकत्रित करके उठाना तो हो गई। एंथनी को उस रूप में देखकर अभी तक भौचक्की सी, भौचक्की थी काली विधवा। लाशखोर, आज या तो तू मुर्दे ना खाने की सौगंध लेगी, अन्यथा आज मैं तुझे भी किसी कब्र या शमशान में पहुँचा दूँगा। थम! एंथनी लाशखोर पर झपट पड़ा। यह देखकर चीख पड़ी काली विधवा। ठहरो, रुक जाओ, वह निर्दोष है, तुम उसकी कहानी नहीं जानते। लाशखोर की गर्दन की तरफ़ बढ़ चुका था एंथनी का हाथ, लेकिन लाशखोर की गर्दन को वह दबोच ना पाया। ये क्या?
पट्टियों के कारण मेरी उंगलियाँ मुड़ नहीं रही। ऐसे में मैं इसे पकड़ नहीं पाऊँगा। उफ, लाशखोर के लिए उत्तम अवसर था। ओह, अवसर मिल गया इसे। टाक। भूखी शेरनी के समान लाशखोर ने वह त्रिशूल उठाकर एंथनी के पेट में घोप दिया। खाच, उफ। उस वक्त त्रिशूल को खींच पाने में असमर्थ था एंथनी। उफ, इन पट्टियों ने तो मुझे अपाहिज बना डाला है। तब एंथनी ने खींच डाला अपने शरीर में पैवस्त हुआ वह त्रिशूल। मगर तब तक शिकार हाथ से निकल चुका था। लाशखोर एक बार फिर भागने में सफल हो गई। एंथनी बरस पड़ा काली विधवा पर। लाशखोर फिर मेरे हाथों से बच निकली है। बहुत खुश होगी तुम हाँ? अभी तक अपनी दरिंदगी को मैंने काबू कर रखा है। उसका एक जर्रा भी यदि तुम दोनों ने छू से छू जाता तो तुम्हारा यह काला जिस्म सफ़ेद कफन में लिपटा होता और लाशखोर खुद एक लाश बन चुकी होती। यह काला कफन मैंने अपने शरीर पर इसलिए लपेटा है कि तुम मर्द किसी औरत को लाश ना बना सको और तुम्हें पता होना चाहिए कि कोई मर्द मुझे छू नहीं सकता। मुझे छूने वाले हाथ में तोड़ देती हूँ, चाहे वो हाथ मुर्दे के या मुर्दे के ही क्यों ना हो, मर्द के या मुर्दे के ही क्यों ना हो। मर्द के नाम से, मर्दों के नाम से मुझे नफरत है, क्योंकि सभी मर्द बेवफा होते हैं। इसलिए लाशखोर को मैं तुम्हारे हाथों से बचाना चाहती थी, क्योंकि वो निर्दोष है। उसे लाशखोर बनने पर मर्दों ने ही मजबूर किया। किसने? किसने किया उसे लाशखोर बनने पर मजबूर? ये मुझे काली विधवा ही बता सकती है। इसी एक प्रश्न ने अब तक एंथनी को उन दोनों का खून बहा देने से रोक रखा था। इसे रोकना होगा। एंथनी ने काली विधवा के पीछे छलांग लगानी चाहिए, लेकिन बदकिस्मती एंथनी की, उसकी पीठ की ओर से पट्टियाँ उस नुकीले सरिये में अटक गई। ओ नहीं, ये क्या? एंथनी ने फुर्ती के साथ नोच डाली हुई पट्टियाँ। मुझे मम्मी बनाकर मेरी त्वचा को सुरक्षित बनाने की इतिहास की ये योजना फेल हो गई। अचानक बुरी तरह से तड़प उठा था एंथनी। नहीं, आ! प्रिंस प्रिंस, रात्रि अपनी चादर समेटे, समेट रही है। जो मैं कहता हूँ उसे ध्यान से सुन। ना जाने कैसा आदेश दिया था एंथनी ने प्रिंस को, और एक तरफ़ को भागता चला गया एंथनी। मुझे फ़ौरन अपनी कब्र पर पहुँचना होगा, फ़ौरन। सचमुच एंथनी का उस वक्त कब्र में पहुँचना नितांत आवश्यक था, क्योंकि ठीक उसी पल सूर्य पूरब से अंधकार की चादर हटाकर उजाले की गोद की ओर कदम बढ़ा रहा था। क्या काली विधवा मैना शर्मा को ढूंढ सकी? क्या एंथनी लाशखोर को रोक सका? इन सवालों के जवाब पाने के लिए इंतज़ार कीजिए एंथनी सीरीज़ की अगली कॉमिक्स चार हत्यारे का। तब तक के लिए धन्यवाद।